हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल एवरीडे फोकस में। प्यारे दोस्तों, डीएचएस की तरफ से यहां पर स्टाफ नर्स की एमपीएचडब्ल्यू फीमेल मेल के लिए वैकेंसी लेकर आ चुका हूं। साथ ही रेडियोग्राफर और फार्मासिस्ट की यहां पे वैकेंसी रखी गई है। तो चार सौ छाछठ पदों पर यह वैकेंसी निकाली गई है। यह भर्ती सभी राज्यों के लिए है, ऑनलाइन बिल्कुल फ्री है। मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को ऑनलाइन करना है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ऑनलाइन फ्री है और 4 अप्रैल 2020 तक आप लोग जो है ऑनलाइन कर सकते हो। बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर लेकर चलता हूं, तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए दोस्तों, आपको लेकर चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। तो नमस्कार दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है ओपन कर रखी है और यहाँ पे देख सकते हो office of the chief district medical and public health officer Mayurbhanj की तरफ से वैकेंसी जो निकाली गई है। Daily wages and for Covid nineteen के तहत वैकेंसी निकाली गई है। 28 मार्च 2020 को ये नोटिफिकेशन जो है रिलीज की गई है। नंबर 2522 यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। ठीक है, ऊपर पूरा एड्रेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों 4 अप्रैल 2020 तक जो है आप लोग अप्लाई कर सकते हो। जो एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पे जो ईमेल दिया गया है इसी ईमेल पर आप लोगों को भेज देना है। ठीक है, ये ईमेल आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये है ईमेल। ठीक है, नीचे मैं आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप लोग डाउनलोड कर लेना नोटिफिकेशन। और जो ईमेल दिया गया है, ठीक है, इस ईमेल पर आप लोगों को जो है एप्लीकेशन फॉर्म भर के भेज देना है। कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है। 4 अप्रैल 2020 से पहले आप लोगों को जो फॉर्म भर देना है। और ये ऑफिशियली जो है वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हो और नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे बिल्कुल ऑफिशियल है, देख सकते हो यहाँ पे 28 मार्च को ये रिलीज की गई है। और जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्टाफ नर्स की 65 वैकेंसी रखी गई है। तीन सौ अट्ठासी रुपये यहाँ पर ईएसआई साथ ही लेबर्स जो होती है वो मिलेगी आपको तीन सौ अट्ठासी रुपये पर डे मिलेगी। साथ ही छः सौ बारह रुपये आपको इंसेंटिव मिलेगी कोविड नाइन्टीन का। ठीक है, तो ये देख सकते हो यहाँ पे इस तरह से आपको यहाँ पे डेली सैलरी मिलेगी, डेली वेटेज पर डे आपको मिलेगी छः सौ बारह रुपये और तीन सौ अट्ठासी रुपये। स्टाफ नर्स के लिए यहाँ पे पैंसठ वैकेंसी है। anm वाले, सॉरी gnm वाले, bscnursing वाले जो है अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। अदर स्टेट या अदर इंस्टीट्यूशन से डेली रिकॉग्नाइज या अप्रूवल आईएनसी से, तो इसका मतलब ये है कि अगर आप लोग बिहार हो या राजस्थान, उत्तर प्रदेश तो भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आईएनसी से जो है रजिस्ट्रेशन नंबर होना आवश्यक है, तभी आप लोग जो है इस फॉर्म को अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। तो स्टाफ नर्स के लिए ऑल इंडिया भर्ती है, लैब टेक्नीशियन लैब टेक्नीशियन के लिए भी यहाँ पर ऑल इंडिया जो है भर्ती यहाँ पे रखी गई है। 28 वैकेंसी है, तीन सौ अट्ठासी, छः सौ बारह रुपये। डीएमएलटी कर रखी हो तो जो अप्लाई कर सकते हो।
और ऐसे नीचे आओगे यहाँ पे देख सकते हो रेडियोग्राफर की, इसमें भी सेम सैलरी रखी गई है डेली पर डे बेस पर, तेईस वैकेंसी है। और यहाँ पे diploma in medical radiation technology DMRT वाले जो है अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है, ठीक है, रेडियोग्राफर की। और अब जो नीचे वैकेंसी है ये सब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो फार्मासिस्ट उड़ीसा के लिए है सिर्फ, M P H W female और मेल, ये जितनी वैकेंसी है फार्मासिस्ट एम पी एच डब्ल्यू की, इसमें सिर्फ उड़ीसा वाले अप्लाई कर सकते हैं। छब्बीस वैकेंसी है फार्मासिस्ट के लिए और इसमें डी फार्मा वाले जो है अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। साथ ही ए आई सी टी ई मान्यता प्राप्त होना चाहिए। साथ ही उड़ीसा से यहाँ उड़ीसा फार्मा उड़ीसा फार्मेसी काउंसिल से यहाँ पे रजिस्टर्ड होना चाहिए, तभी आप लोग जो इस फॉर्म को अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। M P H W female के लिए एक सौ पैंसठ वैकेंसी और M P H W male के लिए एक सौ उनसठ वैकेंसी। चार सौ बासठ रुपये यहाँ पर आपको दिया जाएगा पर डे इंसेंटिव दिया जाएगा। और जो फार्मासिस्ट की इंसेंटिव है ये भी छः सौ बारह रुपये है। एम पी एच डब्ल्यू का थोड़ा इंसेंटिव कम है, देख सकते हो यहाँ पर चार सौ बारह रुपये रखी गई है छः सौ बारह के अपेक्षा। और इसमें जो है एम पी एच डब्ल्यू के लिए past health worker female training course conducted by Orissa state nursing council से, ठीक है, उड़ीसा स्टेट नर्सिंग काउंसिल से जो हेल्थ वर्कर फीमेल ट्रेनिंग होती है वो आपको जो है कंप्लीट होना चाहिए, पास होना चाहिए, तभी आप लोग जो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। साथ ही आई एन सी से अप्रूव्ड होना चाहिए या गवर्नमेंट या private and having valid Orissa nursing council से रजिस्ट्रेशन होना आवश्यक है, तभी आप लोग जो है M P H W female के लिए अप्लाई कर सकते हो। और M P H W female male के लिए, M P H W male के लिए एक सौ उनसठ वैकेंसी रखी गई है, इसमें डी फार्मा वाले जो है अप्लाई कर सकते हैं। उड़ीसा फार्मेसी काउंसिल से रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तभी जो है आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे अटैच करना है तो ये देख सकते हो, इतने डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे अटैच करके और ये जो फॉर्म नीचे है इस फॉर्म को अच्छे से भर कर जो ईमेल मैं आपको बता रहा हूँ उसी ईमेल पर आपको जो है सेंड कर देना है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे इसका जो है वेबसाइट भी देख सकते हो और नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जाके आप लोग नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। और जो ईमेल है इसी ईमेल पर आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है और अपना जो फॉर्म भर के भेज देना है, ठीक है। और आप लोग जो है यहाँ पे देख सकते हो, जैसे नीचे आओगे तो यहाँ से आपको इस फॉर्म में आप लोग देख सकते हो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, इसको आप लोगों को डालना है, ईमेल आईडी यहाँ पे डाल देना है, ठीक है, क्योंकि ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर पर आपकी जो है ज्वाइनिंग होगी, इसी पर ऑल इन्फॉर्मेशन आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी आप लोग ज़रूर डाल देना। और भी कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट कर देना, ठीक है। Thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ऑल द बेस्ट, ठीक है।